इस कक्षा में हम अन्य आकार के क्षेत्रफल के सूत्र पढ़ेंगे। उसके पहले हम पुनरावर्तन कार्य करेंगे। हमने पिछली कक्षा में वर्गों, आयतों, त्रिभुज, समांतर चतुर्भुज और समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल के सूत्र पढ़े थे, तो हम एक उदाहरण के रूप में उन्हें देखेंगे। उदाहरण में हम इस घर की आकृति का एक आकार लेंगे और यदि हमें इस घर को रंगना है और हमें रंग का भाव पर वर्ग फीट दिया है तो हम इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। यह घर का क्षेत्रफल होगा इन अन्य आकारों के क्षेत्रफलों का योगफल, जो इस प्रकार है। यह दोनों आयत हैं, यह एक समांतर चतुर्भुज है, यह एक त्रिभुज है, यह एक आयत है और यह एक वर्ग है। तो इस घर का क्षेत्रफल होगा दोनों आयतों का क्षेत्रफल प्लस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज का क्षेत्रफल, और इन सारे क्षेत्रफलों में से यह वर्ग और आयत का क्षेत्रफल हमें घटाना होगा। तो हम इसका क्षेत्रफल कुछ इस प्रकार लिखेंगे। यदि हमें इस आधार का मान दिया है दस फीट और इस आधार का मान दिया है तीन फीट और इस घर की ऊंचाई हमें आठ फीट दी गई है और यह जो इसका ऊपरी भाग है उसका आधार भी दस फीट होगा, क्योंकि यह एक आयत है जिसकी विपरीत भुजाएं बराबर होती हैं और उस और इसके ऊपरी भाग की ऊंचाई हमें तीन फीट दी है और यह भी हमारा तीन फीट होगा। उसी प्रकार क्योंकि यह एक आयत है और आयत की विपरीत भुजाओं का मान बराबर होता है और इस दरवाजे की ऊंचाई हमें दी गई है पांच फीट और इसका आधार दिया गया है दो फीट और इस खिड़की के आधार यानी भुजा का मान दिया गया है दो फीट। तो इसका क्षेत्रफल होगा दोनों आयतों का क्षेत्रफल यानी दस गुणा आठ प्लस तीन गुणा आठ प्लस यह समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो होगा दस गुणा तीन प्लस इस त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होगा तीन गुणा तीन भाग दो। अब इसमें से हमें यह खिड़की और दरवाजे का क्षेत्रफल घटाना होगा जो होगा पाँच गुणा दो जो दरवाजे का क्षेत्रफल है और दो गुणा दो जो खिड़की का क्षेत्रफल है। तो इसका क्षेत्रफल निकल करके आएगा अस्सी प्लस चौबीस प्लस तीस प्लस नौ भाग दो माइनस दस माइनस चार। तो यदि हम इसे फिर से लिखें तो यह होगा अस्सी प्लस तीस प्लस नौ भाग दो प्लस चौबीस माइनस चौदह, जो होगा एक सौ दस प्लस नौ भाग दो प्लस दस, जो निकल करके आएगा एक सौ चौबीस दशमलव पाँच वर्ग फीट। तो अब हम अन्य आकारों के क्षेत्रफल के सूत्र पढ़ेंगे। अब हम सबसे पहले अनोखे त्रिभुज यानी समबाहु त्रिभुज, जिसे हम इक्विलेटरल ट्रायंगल कहते हैं, उसके क्षेत्रफल के सूत्र पढ़ेंगे। यह होता है समबाहु त्रिभुज जिनकी तीनों भुजाओं का मान बराबर होता है। समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र पढ़ने के पहले हमें पाइथागोरस प्रमेय का पुनरावर्तन करना रहेगा। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार किसी भी समकोण त्रिभुज के समकोण बनाने वाली भुजाओं का वर्ग का योगफल तीसरी भुजा का वर्ग होता है। यानी यदि यह भुजा का मान a है और इस भुजा का मान b है तो c वर्ग बराबर a वर्ग योगफल b वर्ग। तो यदि हमें इस समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र निकालना है तो हमें इसकी ऊंचाई का ज्ञात लगाना होगा। यदि मैं इसकी ऊंचाई को b लिखता हूं और ये हमारी a भाग दो होगी और ये इसकी भुजा है जिसका मान हमें a दिया गया है, तो मैं पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार कह सकता हूं b वर्ग योग a भाग दो वर्ग बराबर a वर्ग। तो b वर्ग बराबर a वर्ग माइनस a भाग दो का वर्ग, जिससे b वर्ग बराबर a वर्ग गुणा तीन भाग चार। तो मैं b का मान कह सकता हूं a मान गुणा रूट थ्री भाग दो। तो इसके क्षेत्रफल का सूत्र हमारे पास निकल करके आएगा आधा गुणा इसकी ऊंचाई यानी b गुणा इसका आधार यानी a। तो उसे हम लिख सकते हैं आधा गुणा रूट थ्री बाय टू गुणा a गुणा a, जो हमारे पास निकल करके आएगा रूट थ्री भाग चार गुणा ए का वर्ग, जिसे मैं फिर से लिख सकता हूं रूट थ्री भाग चार गुणा भुजा का वर्ग। तो यदि हम उदाहरण के लिए एक समबाहु त्रिभुज लें जिसका भुजा का मान हमें छह दिया गया है, तो हम इसका क्षेत्रफल लिख सकते हैं रूट थ्री भाग चार गुणा छः गुणा छः, यानी रूट थ्री भाग चार छः गुणा छः छत्तीस, चार छत्तीस बटे चार नौ। तो हम इसका क्षेत्रफल लिख सकते हैं नौ रूट थ्री वर्ग सेमी। अब हम समचतुर्भुज के क्षेत्रफल के सूत्र पढ़ेंगे। समचतुर्भुज यानी रोम्बस, जिसकी चारी भुजा चारों भुजाओं का मान बराबर होता है और यह इसकी दो विकर्णें होती हैं जो समकोण बनाती हैं। तो यदि मैं इसके क्षेत्रफल का सूत्र लिखना चाहूं तो उसके क्षेत्रफल का सूत्र होता है विकर्णों की लंबाई का गुणनफल भाग दो। यदि हम उदाहरण के रूप में इसे देखें तो यह हमारे पास एक समचतुर्भुज दिया गया है जिसकी विकर्ण का मान है छह और दूसरी विकर्ण का मान है पांच। तो मैं इसका क्षेत्रफल लिख सकता हूं आधा गुणा छह गुणा पांच यानी पंद्रह वर्ग सेमी। अब हम समलंब चतुर्भुज के क्षेत्रफल के सूत्र पढ़ेंगे। समलंब चतुर्भुज यानी ट्रेपेजियम के दो विपरीत भुजाओं समान समलंब होती है, यानी यह भुजा ए है और यह भुजा बी है, तो यह एक दूसरे से समलंब यानी पैरेलल होती है। और इसके क्षेत्रफल का सूत्र निकल करके आता है आधा गुणा समांतर भुजाओं का योगफल यानी ए प्लस बी गुणा ऊंचाई। यदि हम इसकी ऊंचाई सी लिखें तो हम इसके क्षेत्रफल का सूत्र लिख सकते हैं आधा गुणा ए और बी का योगफल गुणा इसकी ऊंचाई जो है सी। यदि हम उदाहरण के रूप में इसे देखें तो हमें एक समलंब चतुर्भुज दिया गया है जिसके जिसका आधार है छह और विपरीत भुजा जो इससे समलंब है वह है चार और इसकी ऊंचाई है तीन।
तो इसका क्षेत्रफल मैं लिख सकता हूं आधा गुणा छः और चार का योगफल गुणा तीन, जो होगा आधा गुणा दस गुणा तीन यानी पंद्रह वर्ग सेमी। अब हम पढ़ेंगे त्रिभुज के क्षेत्रफल का अन्य सूत्र। यदि हमें एक त्रिभुज दिया है जिस त्रिभुज की हमें भुजाओं का मान दिया है और उसका आधार और उसकी ऊंचाई नहीं दी, तो यह क्षेत्रफल का सूत्र हमें उपयोग में लेना होगा। यदि इनकी भुजाओं का मान हमें ए, बी और सी दिया है तो हम इसकी अर्ध परिमिति लिख सकते हैं। अर्ध परिमिति को हम एस लिखते हैं, जो हम लिख सकते हैं ए, बी और सी का योगफल भाग दो, और उसके क्षेत्रफल का सूत्र होता है वर्गमूल एस गुणा एस माइनस ए गुणा एस माइनस बी गुणा एस माइनस सी, जो एस इसकी अर्ध परिमिति है। तो यदि हम उदाहरण में एक त्रिभुज लें जिसकी भुजाओं का मान है पांच, चार और तीन, तो इसकी अर्ध परिमिति होगी एस तीन, चार और पांच का योगफल भाग दो, जो होगा बारह भाग दो यानी छह सेमी, और इसका क्षेत्रफल होगा वर्गमूल छह गुणा छह माइनस तीन गुणा छह माइनस चार गुणा छह माइनस पाँच, जो होगा छह गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, जो होगा वर्गमूल छत्तीस, जो होगा छह वर्ग सेमी। अब हम आज सीखे गए सारे क्षेत्रफल के सूत्रों का पुनरावर्तन कर लेते हैं। सबसे पहले समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज यानी पैरेललोग्राम, जिसकी विपरीत भुजाएं समांतर होती है, उसके क्षेत्रफल का सूत्र है आधार यानी ये गुण गुणा ऊंचाई यानी ये। इसके बाद हमने पढ़ा था त्रिभुज के बारे में। त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है आधार गुणा ऊंचाई भाग दो, जिसका आधार होता है ये और ऊंचाई होती है ये, जो इससे समकोण बनाती है।
उसके बाद हमने पढ़ा था समकोण त्रिभुज के बारे में, जिसकी दो भुजाएं समकोण बनाती है। उसके क्षेत्रफल का सूत्र होता है समकोण बनाने वाली भुजाओं का गुणनफल भाग दो। यह समकोण बनाने वाली भुजाएं हैं, तो इसके क्षेत्रफल का सूत्र होगा समकोण बनाने वाली भुजाएं का योगफल यानी इन दोनों का योगफल भाग दो। इसके बाद हमने पढ़ा था समबाहु त्रिभुज यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसकी सारी भुजाओं का मान बराबर होता है। उसके क्षेत्रफल का सूत्र आता है वर्गमूल थ्री भाग चार गुणा भुजा का वर्ग। उसके बाद हमने पढ़ा था समचतुर्भुज यानी रोम्बस, जिसकी सारी भुजाओं का मान बराबर होता है और यह दो उसकी विकर्ण होती हैं। तो उसके क्षेत्रफल का सूत्र आता है विकर्णों का गुणनफल भाग दो। उसके बाद हमने समचतुर्भुज यानी ट्रेपेजियम के क्षेत्रफल का सूत्र पढ़ा था। ट्रेपेजियम वह होता है जिसका आधार का विपरीत बाजू समलंब होता है उससे, और उसके क्षेत्रफल का सूत्र होता है समलंब भुजाओं का योगफल यानी इन दोनों का योगफल गुणा इसकी ऊंचाई भाग दो। और इसके बाद हमने पढ़ा था त्रिभुज के क्षेत्रफल का अन्य सूत्र। यदि हमें त्रिभुज का आधार और उसकी ऊंचाई नहीं दी, बजाय उसके तीनों भुजाओं का मान दिया है, तो हम उसका क्षेत्रफल लिख सकते हैं वर्गमूल s गुणा s minus ए गुणा s minus B गुणा s minus सी, जब s इसकी अर्ध परिमिति होती है जिसका मान होता है a, b और c का योगफल भाग दो, जहां a, b और c इन भुजाओं का मान होता है। तो यह हमने आज सारे क्षेत्रफल के सूत्र पढ़ लिए और पुनरावर्तन में हमने किया था आयतों और वर्गों के क्षेत्रफल के सूत्र, जो हमने पहले भी पढ़ के रखे हैं। अब हम एक उदाहरण करेंगे जिनमें हम क्षेत्रफल के सूत्रों का उपयोग लेंगे। मान लीजिए हमें इस प्रकार की आकृति दी गई है और इस आकृति को हमें कागज से ढकना है और पूछ लिया उस कागज के क्षेत्रफल को बताइए। तो हम इस आकृति को कुछ इस प्रकार बनाएंगे और हमें दिया गया है कि इस आकृति में यह एक वर्ग है, ये चारों आयत हैं और ये चारों समलंब चतुर्भुज हैं। तो हम इसके क्षेत्रफल को लिख सकते हैं वर्ग का क्षेत्रफल योग चार गुणा आयत का क्षेत्रफल योग चार गुणा समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। चार गुणा आयत का क्षेत्रफल इसलिए क्योंकि इसमें चार समान क्षेत्रफल वाले आयत हैं, और चार गुणा समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल इसलिए क्योंकि इसमें चार समान क्षेत्रफल वाले चतुर्भुज हैं। तो अब हम इस आकृति को लेंगे और हमें दिया गया है कि यह बाजू का मान है छः, और यह बाजू का मान है चार और इसमें जो समलंब है उसकी ऊंचाई है दो। तो हम इसके क्षेत्रफल को लिख सकते हैं वर्ग का क्षेत्रफल यानी चार गुणा चार योग चार गुणा चार गुणा, इसलिए क्योंकि चार आयत हैं और हमें आयत की ऊंचाई दी गई है तीन, तो हम आयत का क्षेत्रफल लिख सकते हैं तीन गुणा छः योग चार गुणा समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो होगा चार प्लस छः भाग दो गुणा उसकी ऊंचाई यानी दो। तो इससे जो क्षेत्रफल निकल करके आएगा वो आएगा छः योग चार गुणा अठारह योग चार गुणा पाँच गुणा दो। तो हम इसे लिख सकते हैं सोलह योग चार गुणा अठारह यानी बहत्तर योग चार गुणा दस यानी चालीस। तो हम इसे लिखेंगे सोलह योग बहत्तर योग चालीस, जो निकल करके आएगा छप्पन योग बहत्तर यानी एक सौ अट्ठाईस वर्ग सेमी। यदि हमारे सारे माप सेमी में दी गए थे तो। तो इसी के साथ हमारे क्षेत्रफल वाला पाठ पूरा होता है। धन्यवाद।